patliputra university में BA BSc Bcom semester 1 का Online Form kaise bhareंगे वो यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म भराना यहाँ पे शुरू हो गया है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं और सही तरीके से अगर आप कॉलेज चयन नहीं करते हैं तो आपको बार-बार मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि अगर प-, आप सही तरीके से कॉलेज चयन करते हैं तो पहली मेरिट लिस्ट जो है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है कि 27 मई को ही आपका पहली मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। जैसे मैं बता रहा हूँ, अगर उस तरीके से अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको 27 मई का ही फाइनल एडमिशन आपका हो जाएगा, पहली मेरिट लिस्ट में 100% नाम आ जाएगा। लेकिन अगर आप सही तरीके से फॉर्म नहीं भरते हैं तो आपको बार-बार मेरिट लिस्ट का वेट करना होगा, फिर सेकेंड मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ेगा। अगर सेकेंड में नाम नहीं आएगा, जैसा कि सेकेंड आपका 8 जून को आएगा, अगर सेकेंड में नाम नहीं आएगा तो फिर आपको थर्ड मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ेगा जो कि 20 जून को आएगा। और उसके बाद अगर फिर से कुछ गलती किए होंगे तो हो सकता है कि 4 जुलाई से आपका क्लास स्टार्ट है और उसके बाद थर्ड मेरिट लिस्ट में अगर नाम नहीं आया तो आपको जो है लेना का देना पड़ सकता है। इसलिए ध्यान से ऑनलाइन करने से पहले इस वीडियो को ध्यान से पूरा देख लीजिए। जैसे मैं यहाँ पे कॉलेज चूज करने के लिए बोल रहा हूँ, जिस तरीके से फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पे मैं बताऊँगा उस तरीके से अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका no doubt first merit list जो 27 मई को जारी होगा ऑनलाइन करने के बाद, उसमें आपका जो है वो नाम आ जाएगा और आप अपना समय बचाते हुए आसानी से एडमिशन जो है मनपसंद कॉलेज में करवा लेंगे। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा और फटाफट वीडियो को शेयर कर दें। साथ साथ चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की यूनिवर्सिटी की हर अपडेट सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहे। जैसा कि आपको पता है कि ऑनलाइन शुरू हो गया है और आज से लेकर 25 मई तक जो है वो ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे चलेगी। लेकिन आपको जो है लास्ट डेट का वेट बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप लास्ट डेट का वेट करते हैं तो यहीं पे आपका जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आने के चांसेस कम हो जाते हैं और फिर आपको सेकेंड मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ सकता है। इसीलिए आप कोशिश करें कि 7 मई के अंदर अंदर हर हाल में आप जो है फॉर्म आवेदन कर दें, ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आपके लिए। ठीक है, फी की बात कर ले तो 600 रुपया आपका जनरल ओबीसी का है, एससी एसटी का 450 रुपया है। ठीक है, अब देखेंगे यहाँ पे ऑनलाइन आपको कैसे करना है। साथ ही साथ अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो अलग से कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे। अभी बात कर ली जाए, जब ऑनलाइन पे हम क्लिक करेंगे तो अभी जो है कोई किसी तरह का डॉक्यूमेंट खास करके बिहार बोर्ड वालों को नहीं मांगा जाएगा। बस अगर आप रोल नंबर और रोल कोड अगर डालेंगे तो वहीं पे आपका जो है मार्क्स यहाँ पे शो कर देगा। लेकिन मेरिट लिस्ट में नाम आने के बाद जब आप अप्लाई करने जाएंगे कॉलेज में, जिस कॉलेज में आपका नाम आएगा उस कॉलेज में जब आप एडमिशन लेने जाएंगे तो वहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वहाँ पे मांगा जाएगा। सबसे पहले ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो यही पेज आपका खुलेगा शुरू में ही कि सबसे पहले आपको रोल को रोल नंबर सही डालना है। अगर आप गलत डाल देते हैं तो आपको ऑनलाइन सुधार करने का कोई मौका नहीं मिलेगा, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये भी दिया गया है कि जो ये परीक्षार्थी फॉर्म भर रहे हैं, ध्यान देंगे जो भी डिटेल्स डाल रहे हैं उसमें किसी तरह का परिवर्तन करने का मौका आपको नहीं दिया जाएगा, चाहे आप धर्म को लेकर हो, जाति को लेकर हो, सब कैटेगरी हो या अल्पसंख्यक हो, या जो भी आपका प्रमाण पत्र है उसी का आप जो है सिलेक्ट करें। अगर आपके पास प्रमाण पत्र है तो ही आप सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, नहीं तो जब मेरिट लिस्ट आएगा वहाँ पे जमा नहीं कीजिएगा तो आपका ऑनलाइन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपका एडमिशन नहीं लिया जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। Permanent address, correspondence address, obtain marks, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज मार्क्स, कॉलेज और कोर्स सब कुछ अच्छे से चयन करना है। तो बिल्कुल एक एक पॉइंट मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। अब ऑनलाइन आपको कैसे करना है बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप अब मैं बताने जा रहा हूँ, यहाँ से थोड़ा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा वीडियो। तरीके से बिना एरर के आपको ऑनलाइन करने के लिए सीधे मोबाइल में आके बिहार नोटिसेज डॉट इन यहाँ पे आपको सर्च करना है। अब जैसे मैं यहाँ पे फॉर्म फिल करूँगा उस तरीके से आप देखकर फॉर्म फिल कीजिएगा, किसी तरह का कोई गलती यहाँ पे आपको करना नहीं है, ठीक है। स्किप थोड़ा सा भी नहीं कीजिएगा। थ्री लाइन यहाँ पे देखिए दिखेगा, इस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एडमिशन पे क्लिक करके ग्रेजुएशन एडमिशन पे जाना है। अब यहाँ से आपको अपना यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है, क्योंकि मैं यहाँ पे पाटलिपुत्रा का बता रहा हूँ तो मैं यहाँ पे patliputra university जो है वो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे सभी यूनिवर्सिटी का आपको दिख जाता है, ठीक है। तो आपको अपना यूनिवर्सिटी यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है, तो मैं सीधे patliputra पर जाता हूँ। देखिए नीचे की ओर जाइएगा तो यहाँ पे मिलेगा patliputra university का लिंक एक्टिव, इस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से अब ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे शुरू हो रही है। अब यहाँ से मैं ऑनलाइन करके आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे सारी डिटेल्स दिया गया तो ये भी आप पढ़ लीजिएगा, कितना कितना पैसा लग रहा है, लास्ट डेट क्या है, सब कुछ यहाँ पे आपको जो मैं अभी डेट बताया हूँ यहाँ पे सब कुछ लिखा गया है। डॉक्यूमेंट्स जो मैंने अभी बताए वो सभी डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पे लिखे गए हैं आपके, ठीक है। आप देखिएगा जो मेरिट लिस्ट की बात है, मेरिट लिस्ट का भी डेट यहाँ दिया गया है कि कब से कब तक आपका लिस्ट जो है वो आने पे आपका एडमिशन जो है वो यहाँ पे चलेगा। अब देखेंगे यहाँ पे आर्ट्स वाले आर्ट्स पे क्लिक करेंगे, साइंस वाले साइंस पे क्लिक करेंगे और कॉमर्स वाले कॉमर्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जो भी आपका स्ट्रीम है उस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। सबसे पहले ये खुलकर सामने आएगा और यहाँ पे कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। बस यही दिया गया है कि आप रोल को रोल नंबर सही डालिएगा, इसमें सुधार करने का मौका नहीं दिया जाएगा, चाहे वो टेंथ का हो या ट्वेल्थ का हो, आपको सही डालना है, ठीक है। और जो बिहार बोर्ड से नहीं है वो जो सीबीएसई वाले से हैं, तो सीबीएसई वालों के लिए भी यहाँ पे नोटिस दिया गया है, तो आप यहाँ पे नोटिस ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ये सीबीएसई वालों के लिए नोटिस है, ठीक है। आप देखिएगा यहाँ पे जो डिटेल्स आप भर रहे हैं वो डिटेल्स बिल्कुल सही होनी चाहिए, नाम की स्पेलिंग वगैरह बिल्कुल आपको गलत नहीं करना है। ये सभी 15 डॉक्यूमेंट्स जो है वो यहाँ पे लगेंगे। ऑनलाइन करने से पहले ही आपको यहाँ पे नोटिस आपको दिख जाएगा कि इतना इतना चीज़ आपसे मांगा जाएगा, ठीक है। अगर इतना चीज़ है तो आप आगे बढ़ सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं कंटिन्यू टू फॉर्म, ठीक है। तो कंटिन्यू टू फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फॉर्म खुलकर आ जाएगा। सबसे पहले बोलेगा कि बारहवीं का जो आप रिजल्ट आया है उसका सेक्शन डालिए। तो सबसे पहले बोर्ड सेलेक्ट करना है यहाँ पे, तो बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पे शुरू में ही देखिएगा बिहार बोर्ड का है, उसके बाद आईसीएसई है, उसके बाद सीबीएसई है और नीचे आपका स्टेट बोर्ड है। तो मैं यहाँ पे बिहार बोर्ड यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वो आपका पासिंग ईयर पूछ रहा है कि आपका पासिंग ईयर कब है। देखिए अगर इस साल पास किए तो भी भर सकते हैं, पिछले साल पास किए तो, तो भी भर सकते हैं, यानी कोई साल आप नहीं किए ग्रेजुएशन तो भी भर सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप इस साल पास किए 2024 तो 2024 सेलेक्ट कीजिएगा, है ना। जिस साल का आप पासिंग ईयर डाले हैं उसी का रोल कोड आपको डालना है कि ट्वेल्थ में आपका रोल कोड क्या रहा था। तो जो आपका रोल कोड रहा था यहाँ पे आपको रोल कोड जो है वो यहाँ पे डालना है। आपको आपको दो बार डालने के लिए बोला जाएगा, यानी रोल कोड भी है आप जो है वो आपको वो यहाँ पे दो बार पुट करना होगा। जो भी आप रोल कोड आपका है वो आप दो बार दो, दोनों में है जो पुट करेंगे, ठीक है। इतना कर लेने के बाद आपको जो है वो आगे की ओर बढ़ना है और नीचे यहाँ इस कैप्चा कोड को यहाँ पे आपको डालना है। अगर आपको पढ़ने में दिक्कत हो रहा है कैप्चा कोड तो यहाँ पे जो है वो आप रिफ्रेश कर सकते हैं, दूसरा कैप्चा कोड यहाँ पे ले सकते हैं। तो दूसरा कैप्चा कोड यहाँ पे आपका आ जाएगा, ठीक है। जो भी कैप्चा कोड आपको आसान लगे वही कैप्चा कोड लीजिएगा। जैसे देखिए ये आसान लग रहा है three D eight five C, पढ़ने में आसान है। यहाँ पे कैप्चा कोड डालेंगे, यस पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू फॉर्म पे क्लिक करेंगे। तो इतना करेंगे तो ये आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो आपका फर्स्ट स्टेप क्लियर हो जाएगा, है ना। इससे आपका यूजर आईडी और पासवर्ड जो है वो आपके मोबाइल पर चला जाएगा। तो इतना कर लेने के बाद आपका खत्म नहीं हुआ है, इतना कर लेने के बाद आपको बैक आना है। बैक आएंगे तो यहाँ पे लिखेगा कि अब जो है आपको लॉगिन करना है, एप्लीकेंट लॉगिन करना है। जो यूजर आईडी और पासवर्ड आपने डाला है उससे आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन में आपको यूजर नेम और पासवर्ड जो है वो आपको डालना होगा जो आपके मोबाइल पे अभी गया है। वो यूजर आईडी और पासवर्ड जब आप डालेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। वहाँ पे आपका डिटेल्स जो अभी आपने फिल किया वो वहाँ पे आपको दिखने लगेगा। और उसके बाद जो है वो आपको सारी डिटेल्स फिल करना है। और सबसे बड़ी बात कि आप कौन सा ऑनर्स पेपर लेने वाले हैं, ध्यान से देख लीजिएगा कि ऑनर्स पेपर आपको कौन लेना है, ठीक है। जब भी आप ऑनर्स पेपर का चयन करने जाएं, पहले ऑनर्स पेपर बोला जाता था, अब मेजर पेपर बोला जाता है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिएगा, जो मेजर पेपर का ऑप्शन है वही ऑनर्स पेपर है, ठीक है। माइनर पेपर आपका सब्सिडरी है। तो मेजर पेपर में आपको जिसमें 45 परसेंट से ऊपर नंबर है किसी को आप ऑनर्स पेपर बना सकते हैं अपनी मनमर्जी के अनुसार। ध्यान दीजिएगा, अगर आप ऑनर्स पेपर का एक बार चयन कर लेते हैं तो उसे चेंज नहीं कर पाएंगे, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। अगर कोई केमिस्ट्री ऑनर्स चूज कर लिया है, बाद में फिजिक्स ऑनर्स करना चाहे तो वो नहीं हो पाएगा। कोई हिंदी ऑनर्स चूज कर लिया है और बाद में सोचेगा कि हिस्ट्री ऑनर्स हो जाए तो वो नहीं हो जा हो पाएगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, बाद में कोई भी किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। तो लॉगिन करने के बाद इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जब आप लॉगिन करेंगे वहाँ पर आपको कॉलेज चूज करने के लिए बोला जाएगा। तो जब आप कॉलेज चूज करेंगे तो वैसे कॉलेज का ही नाम दीजिएगा जिसका आपका नंबर टैली कर सके। यानी अगर आपका मार्क्स जो है वो 70 परसेंट मार्क्स है तो आप ऐसे कॉलेज को मत चुन लेना जिसका कटअप 80 परसेंट जाता है, जिसका कटअप 85 परसेंट जाता है। तो ऐसे में क्या होगा, पहली मेरिट लिस्ट में आपका नाम ही नहीं आएगा, क्योंकि पहली मेरिट लिस्ट का डेट कब यहाँ पर बताया गया है कि 27 मई को पहली मेरिट लिस्ट आ जाएगा। तो अगर आप वैसी बेवकूफ़ी करते हैं कि आपका नंबर 60 परसेंट है और कॉलेज चूज कर लिए 70 परसेंट वाला, तो क्या होगा, आपका नाम नहीं आएगा मेरिट लिस्ट में और आपका जो ऑनलाइन किए हैं फिर आपको सेकेंड मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ जाएगा। और अगर सेकेंड मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आया तो थर्ड मेरिट लिस्ट का भी वेट करना पड़ जाएगा और थर्ड मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आया तो फिर एक साल बर्बाद हो जाएगा। इसलिए ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करना। अपना दोस्त को देखकर या साइबर कैफे पे, बहुत बच्चे क्या करते हैं साइबर कैफे पे छोड़ देते हैं, जो कॉलेज डालना है डाल दीजिए। तो ऐसे में क्या होगा, जो कॉलेज डालना है वो तो पैसा कमाने के लिए डाल देगा, लेकिन जब मेरिट लिस्ट आ जाएगा तो आपका नाम नहीं आएगा, तो आप घूमते रहोगे, इधर से उधर भटकते चलोगे। इसलिए कोशिश कीजिए कि खुद से ऑनलाइन करें। अगर खुद से नहीं कर पा रहे हैं तो कॉलेज कम से कम खुद से चयन करने। हालांकि बिल्कुल आसान सा प्रोसेस है, अगर आप मोबाइल चलाते हैं, व्हाट्सएप चला सकते हैं तो ऑनलाइन भी यहाँ पे कर सकते हैं, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके, कोई इसमें झंझट नहीं है। मोबाइल से भी आपका ऑनलाइन आसानी से यहाँ पे हो जाएगा, जैसे मैं यहाँ पे बताया हूँ। तो अगर आप इस तरीके से फॉर्म फिल करते हैं तो आपका 100 परसेंट पहली मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, किसी तरह का कोई टेंशन नहीं होगा। अगर आप गलत कॉलेज चूज करते हैं तो वही होगा, पहले मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा, सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, फिर थर्ड जो भी होगा, ठीक है। तो अगर पूरी जानकारी अच्छे से अगर आप देखे हैं तो बिल्कुल सही तरीके से फॉर्म भरिए, किसी तरह का एडिट का ऑप्शन आपको नहीं दिया जाएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर बच्चे का भला हो सके, अच्छे से फॉर्म भर सके, ठीक है। तो वीडियो को शेयर करके व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आगे की जो एग्ज़ाम होगा वो सारा अपडेट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। और ग्रुप जरूर से जुड़ जाइएगा जो भी patliputra university से देख रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.